ये पहले प्रधान मंत्री हैं जो अयोध्या गए हैं अब पॉल्टिक्स जो लोग कहे रहे हैं पचास साल सत्ता में रहे तो लोग यहां तक नियाई पालिका में कहें सपत पत्र दिये की राम कालपनी कहें राम का वजूद ही नहीं है और कभी दस रुपिया का प्रशाद राम जी के मंदिर में अयोध्या में नहीं चड़ाए तो नहीं जा रहे हैं उनकी आस्था है उनकी सद्धा है भारत में हर वेक्ति स्वतंत है किसी को हम जबर्जस्ति पूजा नहीं करा सकते और कोई पूजा क करें तो जबर्जस्ति हम उनको बंद नहीं करा सकते क्योंकि सबकी भार्मिक सुतंतता है और कुछ विक्रत बुद्धी का परचायक है जब मेंटली डिश्टर्ब होता है प्रीत करें जब तीनों भाई उपजय शन पात दुखजाई जब जिनका दिमाग गडबड होता है उनको राम से कटता दिखती है रामन जैसा तिकाल दर्शी विद्वान जिसको ब्रंभा पढ़ाने आते थे लेकिन वो राम से सदेव विरोध करता रहा जानते होए कि यह ब्रंभ है परमात्मा है अब जिनकी बुद्धी में भरा है कि हमको तो विरोध करना है तो करते रहे भै हर आदमी सुतंत है विपच्च है उनकी राजनीत का हम लोगों का भिषने हम लोगों का तो धरमे नीती है धरमे के अनुसार जो काम हो रहा है हम लोगों का 500 साल के इतिहास में जो काम हो रहा इससे बड़ा सव्भाग्य शनातणी हिंदुओं का नहीं होगा जो हम लोगों को देखने को मिल रहा है वो दिन भी देखे हैं 89-90 में जब गोली मारी गई और लासें पड़ी थी कुते धंगना रहे थे और जिंदा पुलिस वाले पत्थर बांध कर सरजु में बहा रहे थी वो भी देखा है सरकार और आज भी देखा है अगर भगवा देख लें तो लाठी मारते थे वही पुलिस वाले आज भी वही पुलिस है साधू महत्मा जनता जाती है उनका सम्मान जोडती है तो समय है चक्र है जिसकी इच्छा जाए इसकी इच्छा है ना जाए लेकिन राम से विरोध एक तरह से अपने बिनास का मंतन करता है जिसका प्रत